नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखा गया नाटक स्कंदगुप्त का वाचन करने वाले हैं। यह नाटक यूजीसी NET के विषय में शामिल किया गया है। तो चलिए देर न करते हुए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्कंदगुप्त नाटक का ये प्रथम अंक ही है जिसका हम हम लोग ये पांचवा वीडियो देख रहे हैं। यह जो दृश्य है नगर प्रांत के पथ का है। नगर के जो नगर प्रांत है उस प्रांत का जो पथ है किसी रास्ते का जिक्र किया गया है। तो ये दृश्य एक नगर के ही किसी रास्ते का है, ठीक है, पथ का है, जहाँ पर मुदगल जो है प्रवेश करता है। मुदगल जो है प्रवेश करता है और प्रवेश करके बोलता है कि किसी के सम्मान सहित निमंत्रण देने पर, किसी के सम्मान सहित निमंत्रण देने पर पवित्रता से हाथ पैर धोकर चौक पर बैठ जाना एक दूसरी बात है। कह रहा है कि अगर कोई सम्मान सहित निमंत्रण दिया है तो उसके सम्मान सहित निमंत्रण देने पर पवित्रता से हाथ पैर धोकर चौक पर बैठ जाना एक दूसरी बात है। और भटकते, थकते, उछलते, कूदते, ठोकर खाते और लुढ़कते हाथ पैर की पूजा कराते हुए मार्ग चलना एक भिन्न वस्तु है। कहाँ हम और कहाँ ये दौड़। कुसुमपुरी से अवंती और अवंती से मूल स्थान, इस बार की आज्ञा तो पालन करता हूँ। कह रहा है कि इस बार की आज्ञा तो पालन करता हूँ, यहाँ से वहाँ दौड़ रहा हूँ, परंतु यद्यप यदि तथापि पुनश्च फिर भी कभी ऐसी आज्ञा मिली कि इस ब्राह्मण ने साष्टांग प्रणाम किया। कह रहा है कि अगर ऐसी दोबारा आज्ञा मिली किसी भी स्थिति में तो मैं उसको प्रणाम कर दूंगा, यानी इनकार कर दूंगा। अच्छा, इस वृक्ष की छाया में बैठकर विचार कर लूं कि सैकड़ों योजन लौट चलना अच्छा है कि थोड़ा और चलकर काम कर लेना। कह रहा है कि इस वृक्ष के नीचे थोड़ा बैठ लेता हूँ और बैठ के थोड़ा विचार करूँ कि सैकड़ों योजन चल करके, सैकड़ों योजन लौट चलना अच्छा है कि थोड़ा और चलकर काम कर लेना अच्छा है। कह रहा है कि आगे बढ़ के कुछ काम किया जाए या जितना सैकड़ों योजन चला आया हूँ और यहाँ से लौट जाना बेहतर है, तो लौट ही जाता हूँ। ठीक है, तो इस पर थोड़ा विचार कर लेता हूँ, मुदगल सोच रहा है।
कि भाई इतना दूरी अगर सैकड़ों योजन की दूरी मैंने तय कर लिया तो क्या यहाँ से लौट जाना उचित होगा या नहीं। फिर कह रहा है कि गठरी रख बैठकर ऊँघने लगता है, और गठरी रख करके बैठ जाता है, ऊँघने लगता है। तभी जो है मातृगुप्त का प्रवेश होता है, नहीं मातृगुप्त उस रास्ते में मिल जाते हैं। मातृगुप्त बोलते हैं, मुझे तो युवराज ने मूलस्थान की परिस्थिति संभालने के लिए भेजा, मुझे तो युवराज ने मूल स्थान की परिस्थिति संभालने के लिए भेजा। देखता हूँ कि यह मुदगल भी यहाँ आ पहुँचा है और देख रहा हूँ कि यहाँ मुदगल भी आ पहुँचा है। चले इस कुछ तंग करे, थोड़ा मनोविनाद मनोविनोद ही हो, आनंद हो, थोड़ा हंसी मजाक हो, चलो चलते हैं, इसे तंग करते हैं। तो कपड़े से मुंह छिपाकर गठरी खींचकर चलता है, कपड़े से मुंह छिपा लेता है और धीरे से गठरी को क्या करता है, खींच देता है और खींच करके आगे बढ़ता है। गठरी किसकी है? मुदगल की है। तो मुदगल उठकर, ठहरो भाई, हमारे जैसे साधारण लोग अपनी गठरी आप ही ढोते हैं, हमारे जैसे साधारण लोग अपनी गठरी खुद ही ढोते हैं। तुम कष्ट ना करो, तुम मेरी गठरी ना छुओ। मातृगुप्त चक्कर काटता है, मुदगल पीछे पीछे दौड़ता है। मातृगुप्त जो है चक्कर लगाता है, दौड़ता है और पीछे पीछे मुदगल भी दौड़ता है। मातृगुप्त दूर खड़ा होकर, कुछ दूर पे खड़ा होकर बोलता है, अब आगे बढ़े कि तुम्हारी टांग टूटी, अब आगे बढ़े तो तुम्हारी टांग टूट जाएगी। मुदगल, अपनी गठरी बचाने में टांग टूटना बुरा नहीं है। कह रहा है कि मेरी गठरी लेकर के जा रहे हो, खींच करके जा रहे हो, तो अपनी गठरी बचाने के लिए टांग टूटना टूटना कोई बुरी बात नहीं है, अब अपशकुन नहीं है। तुम यह न समझना कि हम दूर चलते चलते थक गए हैं, तुम यह मत समझो कि बहुत दूर सैकड़ों योजन चले हैं तो थक गए हैं, तुम्हारा पीछा न छूटेगा। हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण, हमें शास्त्रार्थ कर लो, डंडा न दिखाओ। हाँ, मेरी गठरी जो तुम लेते हो इसमें कौन सा न्याय है, बोलो। मेरी गठरी ले रहे हो, इसमें कौन सा न्याय है? ये न्याय की बात है, किसी दूसरे की गठरी उठा लेना है। मातृगुप्त बोलता है, न्याय? अरे तब तो तुम आप्तवाक्य अवश्य मानते होगे। मुदगल कहता है, अच्छा तो तर्कशास्त्र लगाना पड़ेगा। मातृगुप्त, हाँ तुमने गीता पढ़ी होगी? मुदगल, हाँ अवश्य, ब्राह्मण और गीता न पढ़े ऐसा हो ही नहीं सकता है। तब मातृगुप्त कहता है कि उसमें तो लिखा है कि न त्वेवाह जातु न सौ न त्वं न मैं, न हम हैं न तुम हो, न यह वस्तु है न तुम्हारी है न हमारी है, फिर इस छोटी सी गठरी के लिए इतना झगड़ा क्यों? उसमें तो साफ लिखा है कि न हम हैं न तुम ही हो और न यह वस्तु है, न तुम्हारी है न मेरी है, फिर इस छोटी सी गठरी के लिए इतना झगड़ा क्यों कर रहे हो?
मातृगुप्त ने गीता से उदाहरण दे दिया। तो मुद्गल कहता है, ओहो तुम नहीं समझे। मातृगुप्त क्या? मुद्गल, गीता सुनाने के बाद क्या हुआ? गीता सुना सुनने के बाद क्या हुआ? मातृगुप्त कहता है कि महाभारत हुआ और क्या हुआ? मुद्गल बोलता है, तब भैया इस गठरी के लिए महाभारत का एक लघु संस्करण हो जाना आवश्यक है। तब तो इस गठरी के लिए एक छोटा सा महाभारत तो होना जरूरी है। गठरी में हाथ लगाया कि डंडा लगा, डंडा तानता है। तो मातृगुप्त कहता है, मुद्गल डंडा मत तानो, मैं वैसा मूर्ख नहीं कि सूच्य ग्रभाग के लिए दूध और मधु से बना हुआ रक्त एक बूंद भी गिराऊं। गठरी दे देता है। और मुद्गल कहता है, अरे कौन, मातृगुप्त? तो मातृगुप्त कहता है कि हाँ मुद्गल, इधर तो शक और हुणों की सम्मिलित सेना घोर आतंक फैला रही है। मातृगुप्त कहता है, हाँ मुद्गल मैं ही हूँ। और नेपथ्य में कोलाहल होता है। तो वो कह रहा है कि इधर तो शक और हुणों की सम्मिलित सेना जो है मिल करके, दोनों की, शकों की और हुणों की दोनों की सेना मिल करके घोर आतंक फैला रही है। चारों ओर विप्लव का साम्राज्य है। निरीह भारतीयों की घोर दुर्दशा हो रही है। भारत के लोगों की एकदम बुरी दशा हो चुकी है। मुद्गल कहता है, और मैं महादेवी का संदेश लेकर अवंती गया। मुद्गल कहता है कि और मैं जो हूँ महादेवी का संदेश लेकर अवंती गया। वहाँ युवराज नहीं थे, वहाँ युवराज नहीं थे। बलाधिकृत पर्णदत्त की आज्ञा हुई कि महाराज पुत्र गोविंद गुप्त को जिस तरह हो खोज निकालो। बलाधिकृत पर्णदत्त की आज्ञा यही हुई कि महाराज पुत्र गोविंद गुप्त को जिस तरह हो खोज निकालो, वो कहाँ चले गए। यहाँ तो विकट समस्या है, यहाँ तो बहुत विकट समस्या हो गई है। हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं। तो यहाँ जो गोविंद गुप्त के बारे में आप लोगों को बता दें कि गोविंद गुप्त जो है वो कुमार गुप्त का भाई है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि उनको ढूंढने के लिए हमको आज्ञा मिली है, हम उनको क्या कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तब मातृगुप्त कहता है <clears throat> कि कुछ नहीं, केवल भगवान से प्रार्थना करो, कुछ करो मत, केवल भगवान से प्रार्थना करो। साम्राज्य में कोई सुनने वाला नहीं है, साम्राज्य में कोई सुनने वाला नहीं है। अकेले युवराज स्कंदगुप्त क्या करेंगे? अकेला जो युवराज स्कंदगुप्त है वही बेचारे हैं जो कुछ सुनते हैं, तो वो अकेला क्या करेंगे, बाकी कोई साम्राज्य में कोई सुनने वाला नहीं है। तो मुद्गल कहता है, परंतु भाई हम ईश्वर होते तो इन मनुष्यों की कोई प्रार्थना सुनते ही नहीं। कह रहे हैं कि हम ईश्वर होते तो इन मनुष्यों की कोई प्रार्थना ही नहीं सुनते।
इनको हर काम में हमारी आवश्यकता पड़ती है, इनकी हर काम में हमारी आवश्यकता पड़ती है। मैं तो घबरा जाता, भला वह तो कुछ सुनते भी हैं, भला वह तो कुछ सुनते नहीं हैं। कह रहे हैं कि मुदगल कह रहा है कि परंतु भाई अगर हम ईश्वर होते ना तो इन मनुष्यों की तो हम कुछ सुनवे ना करते। जब इनको समस्या आती है तो तुरंत हमारे यहाँ दौड़ते, यानी ईश्वर को बुलाते हैं, उससे पहले नहीं। मैं ईश्वर होता तो मैं तो घबरा जाता पूरी तरीके से। भला वह है, भला वह ईश्वर है कि वो तो सुन भी लेता है। क्या करा, भला वह तो कुछ सुन भी, सुनते भी हैं। मातृगुप्त कहता है, मातृगुप्त कहता है कि नहीं मुदगल, निरीह प्रजा का नाश देख, देखा नहीं जाता। मातृगुप्त कहता है कि नहीं मुदगल, ये निरीह प्रजा, बेकसूर गरीब प्रजा का जो ये विनाश हो रहा है, नाश हो रहा है, वो देखा नहीं जाता। क्या इनकी उत्पत्ति का यही उद्देश्य था? क्या इनकी उत्पत्ति का यही उद्देश्य था कि इनको सताया जाए, इनको प्रताड़ित किया जाए, इनको मारा जाए, इनको मृत्युदंड दिया जाए? क्या इनका जीवन केवल चींटियों के समान किसी की प्रतिहिंसा पूर्ण करने के लिए है? क्या इनका जीवन चींटियों के समान है कि किसी को गुस्सा आए, किसी को नाराज, नाराजगी आए तो इनको कुचल दे पैरों तले, प्रतिहिंसा का पूर्ण, अपनी प्रतिहिंसा पूर्ण करने के लिए इनको चींटियों की तरह मसल दे? देखो वह दूर पर बंधे हुए नागरिक और उन पर हूणों की नृशंसता, ओह कितनी क्रूर है। देखो वह नागरिकों को बंदी बनाया गया है, बांधा गया है और उस पर जो है हूण जो है अपनी जो है पशुता दिखा रहे हैं। तो मुदगल कहता है अरे हाय रे बाप रे बाप। तो मातृगुप्त कहता है सावधान, असहाय अवस्था में प्रार्थना के अतिरिक्त और कोई उपाय नहीं है। मातृगुप्त कहता है कि सावधान हो जाओ, इस समय हम असहाय हैं और असहाय अवस्था में प्रार्थना के अतिरिक्त कोई दूसरा उपाय नहीं होता है। आओ हम लोग भगवान से विनती करें। और दोनों सम्मिलित स्वर में अपना भगवान को भजन गाने शुरू करते हैं, गाते हैं। उतारोगे अब कब भूभार, कि हे ईश्वर अब भूमि पर भार बढ़ गया है, इसका भार कब उतारोगे? उतारोगे अब कब भूभार, बार बार क्यों कह रखा था लूंगा मैं अवतार। क्यों कह रखा था गीता में कि मैं जब जब पाप बढ़ेगा मैं अवतार लूंगा। तो वही कह रहा है कि बार बार क्यों कह रखा था लूंगा मैं अवतार, उमड़ रहा इस भूतल पर दुख का पारावार, बाड़ो लो लोलिहान जिहवा करता है विस्तार।
प्रलय पयोधर बरस रहे हैं रक्त आंसू की धार, मानवता में राक्षसता का अब है पूर्ण प्रचार, पड़ा नहीं कानों में अब तक क्या यह हाहाकार। सावधान हो अब तुम जानो मैं तो चुका पुकार, सावधान हो अब तुम जानो मैं तो चुका पुकार। यानी मैंने तो आवाज़ लगा दी, मैंने संदेश दे दिया, अब तुम सावधान हो जाओ, तुम तुम आओ अवतार लो और इस भूमि का भार का जिम्मेदारी अब उठाओ। अब ये गा रहे हैं सब। हुड़ सैनिक का प्रवेश, तभी हुड़ सैनिक का प्रवेश होता है बंदियों के साथ। कुछ लोगों को बंदी बनाए हैं तो उन बंदियों के साथ जो है उनका प्रवेश होता है। हुड़ बोलता है चुप रह, क्या गाता है? तो हुड़ बोलता है, इन सबको गाते हुए देखता है तो बोलता है कि चुप रह, क्या गाता है? तो मुदगल हैं हैं हंसता है, हैं हैं करता है। उसके बाद कहता है कि भीख मांगता हूँ, गीत गाता हूँ, आप भी कुछ दीजिएगा। दान मुद्रा बनाता है और दान मुद्रा बनाता है, झोली फैलाता है कि कुछ आप भी दीजिएगा भीख उख। तो हुड़ जो है धक्का दे देता है और धक्का देते हुए बोलता है चलट, एक और खड़ा हो। हाँ जी, इन दुष्टों ने कुछ देना अभी स्वीकार नहीं किया, बड़े कुत्ते हैं। नागरिक बोलता है हम निरीह प्रजा है, जिसको बंदी बना करके ले जा रहे हैं। तो वो नागरिक बोलता है कि हम निरीह प्रजा हैं, हम लोगों के पास क्या रह गया जो आप लोगों को दे। सैनिक ने तो पहले ही लूट लिया है, सैनिकों ने तो हमें पहले ही लूट लिया है, तो हम आपको क्या दे सकते हैं। एक नागरिक बोलता है कि इनको मुदगल को बोलता है, क्योंकि वो मांग रहा है ना भीख। तो हुड़ सेनापति बोलता है तुम लोग बातें बनाना खूब जानते हो। तो हुड़ का सेनापति बोलता है नागरिकों को जिनको बंदी बनाया है कि तुम लोग बातें बनाना खूब जानते हो, अपना छिपा हुआ धन देकर प्राण बचाना हो तो शीघ्रता करो। अगर कुछ प्राण बचाना चाहते हो तो कुछ दे करके प्राण बचा लो, नहीं तो गर्म किए हुए लोहे प्रस्तुत हैं। अगर नहीं दोगे, धन दे दोगे तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। अगर ऐसा नहीं, ऐसा नहीं करते हो तो गर्म किया हुआ लोहा प्रस्तुत है। कोड़े और तेल में तार कपड़े आ, कपड़े भी हैं। उस कष्ट का स्मरण करो, उसे याद करो जब कोड़े बरसाए जाएंगे, गरम तेल छिड़का जाएगा। तो नागरिक बोलता है प्राण तो तुम्हारे हाथ में है, प्राण तो तुम्हारे ही हाथों में है, जब चाहे ले लो, जब चाहे ले लो, देर क्यों कर रहे हो। हुड़ सेनापति बोलता है, कोड़े से मारता हुआ बोलता है उसे तो ले ही लेंगे, पर धन कहाँ है ये बता।
हुड़ सेनापति बोलता है, मारते हुए बोलता है कोड़े से कि उसे तो ले ही लेंगे, तो ये बता कि धन कहाँ है, वो भी लेना है। नागरिक बोलता है, नहीं है निर्दय, धन नहीं है निर्दयी हत्यारे, कह दिया कि नहीं है तो नहीं है। हुड़ सेनापति सैनिकों से कहता है, इनके बालकों को तेल से भिगाओ, भिगा हुआ कपड़ा डालकर जला दो और स्त्रियों को गर्म लोहे से दा, दागो। तो स्त्रियां कहती हे नाथ, यानी आदेश सेनापति देता है, हुड़ों का जो सेनापति है, कि इनके बालकों को तेल तेल से भीगा हुआ कपड़ा आ, इनके शरीर पे डाल दो और उनको जला दो, और स्त्रियों को जो है गर्म लोहे से क्या कर दो, दाग दो। तो स्त्रियां कहती हे नाथ, हमारे निर्बलों के बल कहाँ हो, कहाँ हो, कि हे हमारे निर्बलों के बल कहाँ हो, हमारे दिन के संबल कहाँ हो। पुरुष बोलता है, नहीं हो नाम ही बस नाम है क्या। पुरुष बोलता है कि नहीं हो नाम ही बस नाम है क्या। कहता है कि नहीं हो क्या कहीं, हे ईश्वर तुम नहीं हो क्या, केवल बस तुम्हारा नाम ही नाम है क्या। सुना केवल यहाँ हो या वहाँ हो, सुना है कि हर जगह हो, पर कहीं पता नहीं चल रहा है, तुम हो ही नहीं क्या, केवल नाम ही है क्या। स्त्रियां बोलती हैं, पुकारा जब किसी ने तब सुना था। स्त्रियां कहती है कि पुकारा जब किसी ने तब सुना था, भला विश्वास यह हमको कहाँ हो, भला हमको यह विश्वास कैसे हो, कैसे विश्वास हो, आप हो कहाँ, दिख तो जाओ, सुना तो पहले से है, किसी ने पुकारा था तो सुन लिया है, पर देख तो लूँ। स्त्रियों को पकड़कर हुड़ खींचते हैं, हुड़ जो सैनिक हैं वो स्त्रियों को पकड़ करके खींचते हैं। तो मातृगुप्त कहता है, हे प्रभु हमें विश्वास दो, अपना बना लो। मातृगुप्त कहता है कि हे ईश्वर हमें विश्वास दो और अपना बना लो, सदा स्वच्छंद हो चाहे जहां हो। इन निरीह के लिए प्राण उत्सर्ग करना धर्म है। कायरो स्त्रियों पर यह अत्याचार और तलवार से बंधन काटता है। लपकते हुए एक सन्यासी का प्रवेश हो जाता है। तलवार से बंधन काटता है, लपकते हुए एक सन्यासी का प्रवेश होता है। सन्यासी, साधु वीर, संभल कर खड़े हो जाओ, भगवान पर विश्वास करके खड़े हो जाओ। सन्यासी कहता है।
मुदगल कहता है, मुदगल उसको पहचानता हुआ बोलता है, जय हो महाराज पुत्र गोविंद गुप्त की जय हो। तो मुदगल उसको पहचान लेता है कि यह जो है गोविंद गुप्त है जिनको हम खोज रहा हूँ। ठीक है, तो वो बोलता है कि जय हो महाराज गोविंद गुप्त की जय हो। सब उत्साहित होकर भिड़ जाते हैं और हुड़ सैनिक भागते हैं और जो है उनके साथ जो है सब लोग भिड़ जाते हैं हुड़ों से, और हुड़ जो है फिर भाग निकलते हैं। गोविंद गुप्त, अच्छा मुदगल तुम यहाँ कैसे हैं? तो गोविंद गुप्त कहता है जब हुड़ भाग जाते हैं, क्योंकि सैनिक है, योद्धा है गोविंद गुप्त, तो गोविंद गुप्त जब भिड़ जाते हैं और उनके साथ मुदगल भी, मातृगुप्त भी और नागरिक भी लड़ जाते हैं, तो मान के चलो हुड़ सैनिक भाग गए। तो गोविंद गुप्त पूछता है कि अच्छा मुदगल तुम यहाँ कैसे, और युवक तुम कौन हो? और मातृगुप्त से पूछता है कि हे युवक तुम कौन हो? तो मातृगुप्त कहता है युवराज स्कंदगुप्त का अनुचर हूँ मैं। मातृगुप्त कहता है कि हे युवराज मैं स्कंदगुप्त का अनुचर हूँ। मुदगल कहता है वीर पुंगव इतने दिन पर दर्शन भी हुआ तो इस भेष में हुआ? मुदगल कहता है कि वीर पुंगव यानी गो, गोविंद गुप्त से कहता है कि इतने दिन के बाद तो आपका दर्शन भी हुआ तो इस भेष में, सन्यासी के भेष में? गोविंद गुप्त, मुदगल क्या कहूँ, स्कंद कहाँ है? गोविंद गुप्त कहता है कि मुदगल क्या कहूँ, ये बताओ कि स्कंद कहाँ है, स्कंदगुप्त कहाँ है? मातृगुप्त बोलता है उज्जैनी में है, वो तो उज्जैनी गए हैं। गोविंद गुप्त अच्छा है, सुरक्षित है, चलो दुर्ग में हमारी सेना पहुंच चुकी है, वहाँ विश्राम करो। चलो तुम लोग दुर्ग में हमारी सेना पहुंच गई है, वहाँ विश्राम करो। यहाँ का प्रबंध करके हमको शीघ्र आवश्यक कार्य से मालव जाना है। कह रहा है कि यहाँ का प्रबंध व्यवस्था करके मुझे शीघ्र ही मालव पहुँचना है। अब हुणों के आतंक का डर नहीं है, अब हुणों का आतंक समाप्त हो गया है, यहाँ पर उनका डर नहीं है, अब मालव पहुँचना है हम लोगों को। तो सब जो है जय हो राजकुमार गोविंद गुप्त की, आ, ऐसा बोलते हैं सभी लोग। उसके बाद गोविंद गुप्त जो है पुष्यमित्रों के युद्ध का क्या परिणाम हुआ? गोविंद गुप्त पूछता है कि ये बताओ कि पुष्यमित्रों से जो युद्ध हो रहा था उसका परिणाम क्या हुआ? तो मातृगुप्त कहता है कि उसमें विजय मिली है, विजय हो गई है। तो गोविंद गुप्त कहता है कि और मालव का क्या हुआ? तो मुदगल कहता है कि युवराज थोड़ी सेना लेकर बंधु वर्मा की सहायता के लिए गए हैं। वो कहता है कि आ, कहता है कि मालव का क्या हुआ? तो मुदगल कहता है कि युवराज यानी स्कंदगुप्त थोड़ी सी सेना लेकर के बंधु वर्मा की सहायता करने के लिए गए हैं। तो गोविंद गुप्त कहता है कि ऊपर देखकर कहता है कि वीर पुत्र है स्कंद, स्कंद वीर पुत्र है, आकाश के देवता और पृथ्वी की लक्ष्मी तुम्हारी रक्षा करे। गोविंद गुप्त कहता है स्कंदगुप्त के लिए, बहुत मानता है। आर्य साम्राज्य के तुम ही एकमात्र भरोसा हो, और कहता है कि आर्य साम्राज्य का तुम ही एक ऐसे व्यक्ति हो जिस पर भरोसा किया जा सकता है।
तुमसे ही उम्मीद है, गोविंद गुप्त कहता है। गोविंद गुप्त कुमार गुप्त का भाई है, ये मैं पहले बता चुका हूँ। कुमार गुप्त जो राजा थे, ठीक है। मुदगल कहता है तब महा महाराज पुत्र बड़ी भूख लगी है। मुदगल कहता है कि तब महाराज पुत्र बड़ी भूख लगी है, प्राण बचते ही भूख का धावा हो गया, और जैसे प्राण बच गए भूख का धावा होगा, भूख लग गई, शीघ्र रक्षा कीजिए। गोविंद गुप्त कहता है हाँ हाँ सब लोग चलो चलो, और उसके बाद सब जाता है। यानी कहता है कि भूख लग गई तो कहता है चलो सब लोग खिलाता हूँ भोजन। इसके बाद सभी लोगों को ले जाता है। अब जो दृश्य आता है अवंतिका दुर्ग का, अवंतिका दुर्ग है, किला है, जहाँ पर देवसेना है, विजया है और जयमाला है, ठीक है। अब आप लोगों को यहाँ बता दें कि देवसेना का क्या, देवसेना कौन है? तो देवसेना ये मालव, अवंतिका दुर्ग ये मालव का क्षेत्र है, मालव का क्षेत्र है, ठीक है। तो देवसेना जो है बंधु वर्मा की, बंधु वर्मा की देवसेना जो है बंधु वर्मा की बहन है, सिस्टर है, ठीक है। और विजया, विजया जो है मालव की एक धनकुबेर हैं, पैसा के मालिक हैं धनकुबेर, उनकी पुत्री है विजया, ठीक है। और जयमाला की अगर मैं बात करूं तो जयमाला जो है रानी है, ठीक है। जयमाला कौन है? बंधु वर्मा की पत्नी है और रानी है वहाँ की, मालव की रानी, ठीक है। ये मालव की रानी है, बंधु वर्मा की पत्नी, ठीक है। तो विजया, विजया जो है धनकुबेर की क्या है? पुत्री है, ठीक है। धन धनकुबेर की पुत्री है विजया, तो बहुत पैसे वाली है। तो विजया कहती है कि विजय किसकी होगी कौन जानता है, मालव पर जो है आक्रमण है, तो वो बोलती है कि विजय किसकी होगी कौन जानता है। तो जयमाला, जयमाला जो है बंधु वर्मा की पत्नी है, तो वो कहती है कि तुमको केवल अपने धन की रक्षा का इतना ध्यान है, क्योंकि विजया पैसा वाली है, पहले बता चुका हूँ। तो जयमाला कहती है कि तुमको केवल अपने धन की रक्षा का इतना ध्यान है। देवसेना कहती है, देवसेना जो है बंधु वर्मा की बहन है और जयमाला की ननद कह सकते हैं। तो देवसेना कहती है और देश के मान का, स्त्रियों की प्रतिष्ठा का और बच्चों की रक्षा का कुछ नहीं, इसका ध्यान नहीं है। देश के मान का, कि देश का मान सम्मान का ध्यान नहीं है, स्त्रियों की प्रतिष्ठा का ध्यान नहीं है, बच्चों की रक्षा का भी कुछ ध्यान नहीं है।
तो विजया कहती है कि संकुचित होकर के, संकुचित हो जाती है और बोलती है कि नहीं नहीं, ऐसा बात नहीं है, मेरा अभिप्राय यह नहीं था, मेरा अभिप्राय यह नहीं था कि केवल धन की बात करूं। तो जयमाला कहती है कि परंतु एक उपाय है। कहती है कि ठीक है, परंतु विजय होने के लिए इनसे बचने का एक उपाय है। तो विजया कहती है वह क्या है? तो जयमाला कहती है रक्षा का निश्चित उपाय, रक्षा का निश्चित उपाय। तो देवसेना कहती है तुम्हारे पिता ने तो उस समय नहीं माना, तुम्हारे पिता ने तो उस समय नहीं माना, न सुना, न ही आज इस भय का अवसर ही न आता। अगर वो सुन लिए होते, वो मान लिए होते तो इस ये समय देखने को नहीं मिलता, यानी अब इस भय का अवसर ही नहीं आता। तो जयमाला जयमाला कहती है तुम्हारी अपार धनराशि में से एक क्षुद्र अंश वही यदि धन लोलुप श्रृंगालों को दे दिया जाता तो। जयमाला कहती है एक उपाय है। तो तो बोलती है कि क्या? तो वो बता रही है कि अगर तुम्हारे पास जो धन है उसका छोटा सा हिस्सा यदि इन सियारों को जो है, श्रृंगालों को, लालची श्रृंगालों को अगर थोड़ा सा हिस्सा दे दिया जाता तो संभव है कि खतरा टल जाता। तो विजया कहती है किंतु इस प्रकार अर्थ देकर विजय खरीदना तो देश की वीरता के प्रतिकूल है। तो वो कहती है कि अगर इस प्रकार धन दे करके और विजय खरीदा जाए तो ये तो देश की वीरता का अपमान है, विपरीत है। तो जयमाला कहती है ठहरो, कोई आ रहा है, सावधान हो जाओ, कोई आ रहा है। तो तभी जो है बंधु वर्मा का प्रवेश होता है। बंधु वर्मा मालवा का राजा है। तो बंधु वर्मा कहता है कि प्रिय, जयमाला से कहता है कि प्रिय, अभी तक युवराज का कोई संदेश नहीं आया। संभवतः शक और हुणों की सम्मिलित वाहिनी से आज दुर्ग की रक्षा न कर सकूंगा। कह रहा है कि अभी तक युवराज नहीं आए, आज मुझे लग रहा है कि शकों और हुणों की जो सम्मिलित वाहिनी है उससे आज मैं दुर्ग की अपनी रक्षा नहीं कर सकूंगा। तो जयमाला कहती है कि नाथ, तब क्या मुझे स्कंदगुप्त का अभिनय करना होगा? तो जयमाला कहती है कि हे नाथ, तब क्या मुझे स्कंदगुप्त का नाटक करना होगा, यानी अभिनय करना होगा? क्या मालवेश को दूसरे की सहायता पर ही राज्य करने का साहस हुआ था? वो कह रही है कि क्या मालव के राजा बंधु वर्मा को दूसरों की सहायता पर ही राज्य करने का साहस हुआ था? अपने अपनी वीरता उनको याद नहीं है, अपने पर भरोसा नहीं है।
जाओ प्रभु, सेना लेकर सिंह विक्रम से सेना पर टूट पड़ो। वो कहती है कि जाओ प्रभु जाओ, सेना लेकर सिंह विक्रम पर तुम टूट पड़ो। दुर्ग की रक्षा का भार मैं लेती हूँ और इस दुर्ग की रक्षा का भार मैं खुद लेती हूँ, जयमाला कहती है। विजया कहती है महाराज यह केवल वाचालता है। विजया कहती है कि महाराज यह जो बोल रही है केवल वाचाल है, वाचालता है। दुर्ग रक्षा का भार सुयोग्य सेनापति पर होना चाहिए। इस दुर्ग की रक्षा का जो भार है वो सेनापति पर होना चाहिए। तो बंधु वर्मा बोलता है घबराओ मत श्रेष्ठ कन्या, घबराओ घबराओ मत श्रेष्ठ कन्या, उपाय कुछ करता हूँ। जयमाला कहती है स्वर्ण रत्न की चमक देखने वाली आंखें बिजली सी तलवारों के तेज को कब तक सह सकती है। श्रेष्ठ कन्या, हम छत्राणी हैं, चीर संगनी खड़गलता का हम लोगों से चीर स्नेह है। और कहती है हम छत्राणी है, हम कैसे डर सकते हैं। तो बंधु वर्मा कहता है प्रिय, शरणागत और विपन्न की मर्यादा रखनी चाहिए। जो शरणागत हैं और जो कमज़ोर हैं, जो शक्तिशाली नहीं हैं, उनकी मर्यादा रखनी चाहिए। अच्छा, दुर्ग का तो नहीं, अंतःपुर का भार तुम्हारे ऊपर है। आ, वो बोलता है जयमाला से कि मैं तुम्हें दुर्ग का भार तो नहीं दे सकता हूँ, लेकिन दुर्ग के दुर्ग में जो महिलाओं का जो डेरा है उसका भार मैं तुम्हें तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ, यानी अंतःपुर का भार तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ। तो देवसेना बोलती है भैया आप निश्चिंत रहिए, आप जाइए। बंधु वर्मा बोलता है भीम दुर्ग का निरीक्षण करेगा। जो भीम है आ, उनका कोई सैनिक होगा, तो कहता है कि भीम जो है वो इस दुर्ग का बीच बीच में निरीक्षण करेगा, मैं जाता हूँ, और चला जाता है। तब विजया बोलती है भयानक युद्ध समीप ही जान पड़ता है। विजया कहती है कि लग रहा है कि भयानक युद्ध होने वाला है और बहुत समीप है वो, क्यों राजकुमारी? तो देवसेना बोलता है, देवसेना राजकुमारी है क्योंकि वो बहन है तो राजकुमारी ही हो गई। तो देवसेना बोलती है तुम बीड़ा ले लो तो मैं कुछ गाऊं। वो कहती है कि अगर तुम बीड़ा ले लो, बीड़ा बजाओ तो मैं कुछ गाऊं। विजया हंसी न करो राजकुमारी, हंसी मत करो। तो विजया चूंकि डरती है तो विजया कहती है कि हंसी न करो राजकुमारी। जयमाला कहती है बुरा क्या हो, तो सही तो कह रही है। तो विजया कहती है युद्ध और गान। तो जयमाला कहती है कि युद्ध क्या गान नहीं है, युद्ध क्या गान नहीं है, वो भी तो गान ही है। रुद्र का श्रृंगिनाद, रुद्र का श्रृंगिनाद, भैरवी का तांडव नृत्य, यानी शंकर का देखे हो नाचते हुए, भैरवी को देखे हो नाचते हुए, और शास्त्रों का वाद्य मिलकर भैरव संगीत की सृष्टि होती है। और जो शास्त्र होते हैं वो बजते हैं, उनकी संगीत होती है। जीवन के अंतिम दृश्य को जानते हुए अपनी आँखों से देखना जीवन रहस्य के चरम सौंदर्य की नग्न और भयानक वास्तविकता का अनुभव केवल सच्चे वीर हृदय को ही होता है। ध्वंसमयी महामाया प्रकृति का वह निरंतर संगीत है। उसे सुनने के लिए हृदय में साहस और बल एकत्र करो। अत्याचार के श्मशान में ही मंगल का, शिव का, सत्य का, सुंदर संगीत का समारंभ होता है। देवसेना बोलती है, तो भाभी मैं तो गाती हूँ, एक बार गा लूँ, हमारा प्रिय गान फिर गाने का, गाने को मिले या न मिले कौन जानता है, हम लोग जिंदा रहें या न रहें, फिर हमारा जो प्रिय गान है उसको मैं गा पाऊंगी ज़िंदगी में कि नहीं गा पाऊंगी। जयमाला कहती है, तो गाओ ना, गाओ। विजया बोलती है, रानी तुम लोग आग की चिंगारियाँ हो। विजया कहती है कि हे रानी तुम लोग आग की चिंगारियाँ हो या स्त्री हो? देवी ज्वालामुखी की सुंदर लट के समान तुम लोग। जयमाला बोलती है कि सुनो देवसेना, जयमाला कहती है विजया से कि सुनो, देवसेना गा रही है, चुपचाप सुनो। तो अब देवसेना का गान स्टार्ट होता है कि भरा नैनों में मन में रूप, भरा नैनों में मन में रूप, किसी की छलिया का अमल अनूप, जल थल मारुत व्योम में जो छाया है सब ओर, खोज खोज कर खो गई मैं पागल प्रेम विभोर, भांग से भरा हुआ यह कूप, भरा है नैनों मन में रूप, धमनी की धमनी की तंत्री बजी तू रहा लगाए कान, बलिहारी मैं कौन तू है मेरा जीवन प्राण, खेलता जैसे छाया धूप, भरा नैनों में मन में रूप। सहसा भीम वर भीम वर्मा का प्रवेश होता है, जिसको कहता है कि भीम जो है दुर्ग की देखभाल करेगा, यानी घूमता फिरता आएगा। तो भीम भीम वर्मा जो है वो आता है। तो भीम बोलता है कि भाभी दुर्ग का द्वार टूट चुका है, कि हे भाभी दुर्ग का द्वार जो है वो टूट चुका है, अब अंतःपुर की बाहरी द्वार पर है, हम जो है अंतःपुर के बाहरी द्वार पर खड़े हैं, अब तुम लोग प्रस्तुत रहना, अब तुम लोग एकदम तैयार रहना।
जयमाला बोलती है, उनका क्या समाचार है? जयमाला कहती है कि उनका क्या समाचार है, यानी बंधु वर्मा का पूछती है। तो भीम बोलता है, अभी कुछ नहीं मिला। गिरी गिरी संकट में उन्होंने शत्रुओं के मार्ग को रोका था, परंतु दूसरी शत्रु सेना गुप्त मार्ग से आ गई। परंतु जो है उन्होंने जो है शत्रुओं के मार्ग को रोका था, लेकिन दूसरी शत्रु की सेना जो है एक गुप्त मार्ग से आ गई वहाँ पर। मैं जाता हूँ, आप लोग सावधान रहिएगा, और वो चला जाता है। नेपथ्य में कोलाहल होता है, कहीं जो है अगल बगल से कोलाहल की आवाज़ आती है और भयानक शब्द सुनाई देते हैं। विजया बोलती है, महारानी किसी सुरक्षित स्थान में निकल चलिए। कि है महारानी, कहीं सुरक्षित स्थान देख करके निकल चलते हैं। जयमाला छुरी निकाल लेती है और रक्षा करने वाली तो पास है, फिर डर क्या, क्यों देवसेना? जयमाला कहती है कि रक्षा करने वाली मैं खुद पास हूँ, तो डर क्यों रही हूँ, क्यों देवसेना? देवसेना सहकारी प्रवृत्ति है। देवसेना कहती, भाभी श्रेष्ठी कन्या के पास नहीं है, उन्हें भी दो। विजया बोलती है, ना ना ना, मैं लेकर क्या करूँगी, भयानक है। देवसेना बोलती है, इतनी सुंदर वस्तु क्या कलेजे में रख लेने के योग्य नहीं है? यानी छुरी को कहती है, जो छुरी है सबको देती है, तो विजया जो है लेने से इनकार करती है। तो देवसेना बोलती है कि इतनी सुंदर वस्तु क्या कलेजे में रख लेने के योग्य नहीं है? विजया धड़ाके के शब्द सुनकर, ओह तुम लोग बड़ी निर्दय हो। जयमाला कहती है, जाओ एक और छिप कर खड़ी हो जाओ। जयमाला कहती है कि तुम चली जाओ, विजया को कि जाओ कहीं छुप जाओ, छुप करके खड़ी हो जाओ। रक्त से लथपथ भीम का प्रवेश होता है और तभी खून से सना हुआ भीम वर्मा क्या होता है, आता है। और भीम बोलता है, भाभी रक्षा न हो सकी, आपकी रक्षा न हो सकी, इस दुर्ग की रक्षा न हो सकी, अब तो मैं जाता हूँ, अब मैं ईश्वर के पास जाता हूँ, वीरों के वर्णीय सम्मान को अवश्य प्राप्त करूँगा, परंतु परंतु इस दुर्ग की रक्षा नहीं कर सका, आप लोगों की रक्षा नहीं कर सका। जयमाला कहती है, हम लोगों की चिंता न करो भीम, हम लोगों की चिंता न करो वीर। स्त्रियों की, ब्राह्मणों की और पंडितों की और अनाथों की रक्षा में प्राण विसर्जन करना क्षत्रिय का धर्म है। एक प्रलय की ज्वाला अपनी तलवार से फैला दो, भैरव की श्रृंग श्रृंगिनाद के समान प्रबल हुंकार से शत्रु हृदय कपा दो। वीर बढ़ो, गिरो तो मध्यान्ह के भीषण सूर्य के समान आगे पीछे सर्वत्र आलोक और उज्ज्वलता हो रहे। और भीम का प्रस्थान, और भीम चला जाता है। द्वार का टूटना, और द्वार टूट जाती है। विजयी शत्रु सेनापति का प्रवेश होता है और शत्रु सेनापति का क्या होता है, प्रवेश होता है। भीम का आकर रोकना, और भीम पहुंचता है और जा कर के रोकता है उनको, खून से सना हुआ है। गिरते गिरते भीम का जयमाला और देवसेना की सहायता से युद्ध सहसा स्कंदगुप्त सैनिक के साथ प्रवेश। तभी जो है अचानक जो है स्कंदगुप्त सैनिकों के साथ प्रवेश कर जाता है और तभी आवाज़ होती है, युवराज स्कंदगुप्त की जय हो। शक और हुण स्तंभित होते हैं और तभी जो है शक और हुण जो है आश्चर्यचकित हो जाते हैं, ये कैसे कि स्कंदगुप्त कैसे आ गया। स्कंदगुप्त बोलता है, ठहरो देवियों, स्कंद के जीवित रहते स्त्रियों को शस्त्र नहीं चलाना पड़ेगा। और स्कंदगुप्त कहता है कि ठहरो देवियों, जब तक स्कंद जिंदा है स्त्रियों को शस्त्र उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। युद्ध सब पराजित और बंदी होते हैं, युद्ध होता है और सभी सेना पराजित होती है और सबको बंदी बना लेता है स्कंदगुप्त। विजया बोलती है झांक कर, छिपी हुई थी तो झांकती है, झांक करके बोलती है, आहा कैसी भयानक और सुंदर मूर्ति है। स्कंदगुप्त बोलता है विजया को देखकर, यह यह कौन है? पटाक्षेप। अब यहाँ से जो है हमारा दूसरा अंक शुरू होता है, यानी मालव में जो है स्कंदगुप्त पहुंच जाता है और वहाँ जो है आ, वहाँ हुड़ों की और शकों की सेना को क्या करता है, पराजित करता है और वहाँ की जो है स्त्रियों की रक्षा करता है। और यहीं पे हमारा पहला अंक समाप्त हो जाता है। अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में इस नाटक के दूसरे अंक के साथ। आप सभी लोगों को वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगला वीडियो पाने के लिए जो है, अगला वीडियो देखने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।